तो प्यारे दोस्तों, जल्दी से अपना पेपर उठा के और अपने रसायन शास्त्र विषय का मिलान कर लें कि आपके दोस्तों कौन-कौन से प्रश्न पूरे आए हैं और कितने नंबर आपके जुड़ने वाले हैं। तो प्यारे दोस्तों, जैसा मैंने आपको chemistry विषय का आईएमपी क्वेश्चन बताए थे, मॉडल क्वेश्चन पेपर बताए थे, उसमें से दोस्तों पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट पेपर आपका फंसा है। नहीं मानो तो आप पूरा वीडियो देखकर मिलान कर लीजिएगा। तो अब दोस्तों, अब आगे आपको ये करना है कि पूरा का पूरा जो आपका 28 नंबर के जो अपडेट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आने वाले हैं उनका आप फटाफट से मिलान कर लीजिएगा कि कितने रसायन शास्त्र विषय में आपसे कितने क्वेश्चन गलत हुए हैं और कितने आपसे सही हो गए हैं। तो वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिएगा बिना किसी देर के इस वीडियो को आगे देखते हैं और समझते हैं कि आपका chemistry में पेपर में कौन-कौन से सही विकल्प पूछे गए थे और क्या-क्या आपके सही है। तो चलिएगा वन बाई वन करके इसको देखते हैं और समझते हैं कि आपके कौन-कौन से सही विकल्प सही दिए गए हैं। तो पूरा आप इसको देख सकते हो दोस्तों, ये रसायन शास्त्र विषय का पेपर है, पूरा आप इसको देख सकते हो। तो चलिएगा इसको समझते हैं। तो सबसे पहले अगर देखा जाए तो आपका ये सत्तर अंकों का पेपर होने वाला है पूरा, जो कि अब हो चुका है। तो चलिएगा इसके वन बाई वन करके देख लेते हैं। तो यहाँ से आप देख पा रहे हो दोस्तों, इस जगह पर आपसे सबसे पहले सही विकल्प पूछे गए हैं। तो पहला दिया गया है शुष्क बर्फ है। तो शुष्क बर्फ क्या है ये आपको ये लगा लेना है आणविक। तो और इसके आगे अगर बढ़े दोस्तों, उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो दोस्तों ये जो है आपसे पूछे गए थे पूरे, आप इसको देख सकते हो। आगे अगर देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर हो जाएगा सी वाला, आपको इसके ऊपर चिन्ह लगा लेना है। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर तीन देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर तीन का क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों, आप, आपको ये भी देख लेना है। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा अपना दोस्तों बी वाला, बी वाले के ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। तो चलेगा दोस्तों अगला देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार जो दिया गया है, क्वेश्चन नंबर चार का भी दोस्तों ए वाला आंसर आपका हो जाएगा, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों पूरा आपने।
तो प्यारे विद्यार्थियों, क्या आपको भी पढ़ाई को लेकर डाउट है? तो बिल्कुल मत घबराओ, इसका सॉल्यूशन है Doubtnut App पर। जिस भी सवाल में आपको डाउट है उसका फोटो खींचो, क्रॉप करो और 5 सेकंड में उसका Video solution आपको मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री में। अब आप पूछ सकते हो अपने अनलिमिटेड सवाल कहीं भी कभी भी, चाहे आपका सवाल छठी से लेकर बारहवीं तक का हो या IIT, JEE या NEET का हो या फिर CBSE, UP, Bihar, Rajasthan या other state board का हो, कोई भी सवाल हो, physics, chemistry, maths, biology, science, आपके सभी सवालों के जवाब है Doubtnut App पर। डाउटनट पर चल रही है नवीं से लेकर बारहवीं IIT, JEE और NEET के बच्चों के लिए ऑनलाइन क्लास, जिसका हिस्सा बनकर देश के सभी राज्यों के बच्चे लेकर आए हैं नंबर वन रैंक। तो आज ही डाउनलोड करो Doubtnut App, अपने सभी डाउट भगाओ और टॉप रैंक ले आओ।
इसको नोट कर लिया होगा। पूरा का पूरा आप देख सकते हो दोस्तों, वही पेपर आया है जो कि मैंने आपको बताया था। पूरा आप सौ परसेंट मिलान करके देख सकते हो। जो शाम को मैंने वीडियो डाले थे पूरा का पूरा मिलान उससे हो रहा है। और आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर पूरा बताइएगा दोस्तों कि क्या आपने वो वीडियो देखे थे या नहीं देखे थे। और मुझे ये भी बताइएगा दोस्तों कि आपके अट्ठाईस नंबर में से कितने नंबर पक्के हो गए, यानी कि आपके अट्ठाईस नंबर में से, यानी कि ऑब्जेक्टिव में से कितने सही हैं और कितने गलत हैं, ये मुझे ज़रूर बताइएगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चार का देख लिया था हमने, क्वेश्चन नंबर पाँच का देखते हैं। पाँच का दोस्तों आपका डी वाला राइट आंसर हो जाएगा, इसके ऊपर आपको चिन्ह लगा लेना है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच के बाद में छः की बात कर लेते हैं। तो आप यहाँ पे देख पा रहे हो ये क्वेश्चन नंबर पाँच दिया गया है और पाँच के नीचे अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको ये छः भी देखने को मिलेगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो छः क्वेश्चन नंबर जो दिया गया है इसका राइट आंसर क्या होगा, तो क्वेश्चन नंबर छः का आपको ए वाला लगा लेना है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलेगा अब इसका सातवें नंबर का क्वेश्चन देख लेते हैं कि सातवें नंबर का क्या सही है। तो क्वेश्चन नंबर सातवां जो दिया गया है दोस्तों इसका आपको ए लगा देना है। तो इस प्रकार से हमने दोस्तों ये सारे सही विकल्प देख लिए हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न सात अंक के। अब आप मुझे ये बताइएगा कि वस्तुनिष्ठ जो ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन थे इसमें से आपके सात नंबर के कितने सही हुए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों ये कि आपके सात नंबर में से इतने में से कितने आपके सही हुए हैं। तो चलिएगा अब आगे बढ़ लेते हैं और आगे की चीज़ों को हम देख लेते हैं। तो आगे देखते हैं दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हो रिक्त स्थान पूर्ति दी गई है। पहला वाला रिक्त स्थान आप यहाँ से देख सकते हो क्या दिया गया है, कुल प्रकार के क्रिस्टल तंत्र के होते हैं। तो इसमें आपको सात लिख लेना है, सात इस जगह पर भर लेना है। अगला दिया गया है अभिक्रिया की दर अभिकारक के संकेंद्रण में होती है। तो क्वेश्चन नंबर दो जो दिया गया है इसमें आपको लिख लेना समानुपाती, क्या लिख लेना है, समानुपाती आपको इसमें लिख लेना है। तो अगला देखते हैं दोस्तों तीसरे नंबर का, तीसरे नंबर में दिया गया स्कंदन के विपरीत होता है। तो क्वेश्चन नंबर तीन में आपको लिख लेना पेप्टीकरण, क्या लिख लेना है, पेप्टीकरण इसमें आपको लिख लेना है। चलिएगा आप आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर चार जो दिया गया है इसमें आप देख सकते हो, क्वेश्चन नंबर चार में आपको लिख लेना है C A F two, C A F two इसमें आपको लिख लेना है। तो अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच में आप देख सकते हो, क्वेश्चन नंबर पाँच में आपको लिख लेना है सी एल, क्या लिख लोगे आप, सी एल इस जगह पर आपको लिख लेना है। तो अगला देखते हैं दोस्तों, इसमें आपको सी एल लिख लेना है। अगला देखिए टेफ्लॉन का बहुलक है, तो क्वेश्चन नंबर छः दो दिया गया है, इसमें आपको लिख लेना है टेट्रा, इसमें आपको लिखना है टेट्रा फ्लोरो इथिलीन, टेट्रा फ्लोरोइथिलीन, इथिलीन आपको इसमें लिख लेना है। तो चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। तो ये हो चुका अपना, तो क्वेश्चन नंबर छः देख लिया था। अगला देखते हैं, फ्लोरासिन औषधि है, तो इसमें आपको लिख लेना प्रतिजैविक। क्या लिख लोगे आप? प्रतिजैविक आपको इसमें लिख लेना है। तो चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं। तो ये हो चुका है दोस्तों, इसके अलावा आप आगे बढ़ते हैं और आगे के क्वेश्चन के आंसर देख लेते हैं। तो रिक्त स्थान पूर्ति हमने देख ली है सारी, आपने इसको समझ लिया है दोस्तों। रिक्त स्थान पूर्ति पूरी की पूरी मैंने आपको करके बता दी है। और साथ ही आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपके रिक्त स्थान पूर्ति में से कितने अंक बने हैं, यानी कि कितने अंक के आपके रिक्त स्थान पूर्ति सही हो गई है, मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। तो रिक्त स्थान पूर्ति देख लेने के बाद में हम आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों के उत्तर भी देख लेते हैं। तो रिक्त स्थान पूर्ति के बाद में देखा जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हो सही जोड़ी मिलान दी गई है। तो सही जोड़ी मिलान भी हम देख लेते हैं करके कि किस प्रकार से इसका सही जोड़ी मिलान किया जाएगा। तो फर्स्ट वाले का आपका जी से मिल जाएगा, फर्स्ट वाले की जोड़ी आपको जी से मिला लेनी है और सेकंड नंबर की आपको डी से मिला लेनी है। सेकंड नंबर की जोड़ी आपकी किससे मिल जाएगी? डी से आपकी मिल जाएगी। और तीसरे नंबर की जो जोड़ी दी गई है उसकी आपको ए से मिला लेनी है और चौथे नंबर की जो जोड़ी दी गई है इसकी आपको ई से मिला लेनी है। और आगे अगर देखा जाए पाँचवें नंबर की जो जोड़ी है, पाँचवें नंबर की आपकी एफ से मिल जाएगी। और अगर छठे नंबर की बात करें तो छठे नंबर की जोड़ी आपकी सी से मिल जाएगी और ग्लूकोज इसकी जोड़ी दोस्तों आपकी इससे मिल जाएगी। तो इस प्रकार से जोड़ी मिलान पूरा तैयार हो चुका है। चलिएगा अब आगे बढ़ते हैं और आगे की चीज़ों को भी देख लेते हैं। तो पूरे आप ये क्वेश्चन देख सकते हो दोस्तों, वही क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं जो कि दोस्तों मैंने आपको बताया था। पूरे ए टू जेड आप देख सकते हो, यहाँ पर वही क्वेश्चन यहाँ पर इस जगह पर पूछे गए, पूरा आप इसको देख सकते हो। तो चलिएगा दोस्तों, ये पूरा मैंने आपको बता दिया है। अभी तक दोस्तों अभी एक वाक्य में उत्तर और बचे हैं, तो चलिए एक वाक्य में उत्तर भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर एक वाक्य में उत्तर देखा जाए तो इस प्रकार से आपको भर लेना। फर्स्ट वाले में ये है और सेकंड वाले में ये अगर आपने लिख के आया तो आपको पूरा नंबर मिलेगा। थर्ड वाले में बेंजाइन संघनन लिखना है और इसमें ये लिख लेना है। और पाँचवें नंबर में केरोटीन आएगा, छठे में आपका एथिलीन आएगा और सातवें में आपका पैरासीटामोल आएगा। अगर दोस्तों आप ये सभी कुछ इसी प्रकार से भर के आए होंगे तो पूरे दोस्तों आपको पूरे नंबर मिलेंगे। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों कि आपके 28 नंबर में से कितने नंबर तैयार हो गए हैं। प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा जिससे कि मुझे भी पता चल सके कि आपके दोस्तों इस विषय में कितने नंबर बन चुके हैं। तो दोस्तों इसी के साथ में मैं आप सभी को बता दूँ, हमारे चैनल के द्वारा दोस्तों आपको 100% पूरी तैयारी करवाई जा रही है। आपको भी पता है दोस्तों, जो जो प्रश्न मैं बता रहा हूँ वही बिल्कुल आपकी परीक्षाओं में भी आपको देखने को मिल रहा है। तो इसलिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और दोस्तों आगे भी आपको इसी प्रकार से वीडियो बराबर मिलती रहेगी। इसी के साथ में मैं इस वीडियो से विदा लेता हूँ। नमस्कार।